IAS officer का पद एक बहुत ही प्रतिष्ठित और बड़ा पद होता है। सरकारी नौकरी की बात की जाए तो यह भारत की सबसे बड़ी सरकारी नौकरी में से एक होती है। आज के वीडियो में हम आपको इस बात की जानकारी देने जा रहे हैं कि अगर आप बारहवीं के बाद IAS बनना चाहते हैं तो किस तरीके से बने, इसके लिए आपको क्या-क्या करना होगा। ये एक ऐसा प्रतिष्ठित पद होता है जहाँ पर हर साल लाखों लोग एग्जाम देते हैं। ऐसे में आपको बता दें, इस एग्जाम को पास करना बिल्कुल भी आसान नहीं होता। आसान भाषा में बताएं तो इस एग्जाम को पास करने के लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको IAS के बारे में जानकारी देते हैं। 12th के बाद IAS kaise bane स्टेप बाय स्टेप। 12वीं पास करने के बाद अगर आप IAS बनना चाहते हैं तो इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी होती है। चलिए आपको स्टेप बाय स्टेप इसकी जानकारी देते हैं। स्नातक की पढ़ाई पूरी करें। IAS बनने के लिए सबसे पहले आपको बैचलर की डिग्री प्राप्त करना अनिवार्य होता है, मतलब ग्रेजुएशन कंप्लीट करनी होती है। इसके साथ साथ आप एग्जाम की तैयारी भी कर सकते हैं, इसके लिए कोचिंग ले सकते हैं। यूपीएससी परीक्षा की तैयारी करें। यूपीएससी के द्वारा ही IAS परीक्षा आयोजित की जाती है। इस परीक्षा की तैयारी करनी होती है। यहाँ पर आपको इस परीक्षा को पास करने के लिए तीन चरण पार करने होते हैं। पहले प्रारंभिक परीक्षा, दूसरा मुख्य परीक्षा, तीसरा साक्षात्कार। प्रारंभिक तैयारी कैसे करें? इस परीक्षा के लिए प्रारंभिक परीक्षा मतलब प्रीलिमिनरी एग्जाम पास करना जरूरी होता है। इसके बाद मुख्य परीक्षा मतलब मेंस एग्जाम पास करना होता है, जिसमें आपसे भारतीय संविधान, इतिहास, नागरिक शास्त्र, भारतीय अर्थव्यवस्था, भूगोल, विज्ञान, साहित्य से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। इस तरह करें परीक्षा की तैयारी। प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी करने के लिए सामान्य अध्ययन के विषयों पर ध्यान देना जरूरी होता है। इसमें सामान्य ज्ञान, करंट अफेयर्स और सामाजिक विज्ञान का सबसे ज्यादा महत्व होता है। इसके अलावा दो अनिवार्य विषय और एक चयनित विषय का चुनाव करना होता है। अध्ययन सामग्री। अब बात करते हैं अध्ययन सामग्री की, तो इसके लिए आप पुस्तक रेफरेंस, मटेरियल, सामान्य ज्ञान के साथ साथ अखबार, मैगजीन, ऑनलाइन रिसोर्सेज, इन सब पर ध्यान दें। टेस्ट की सीरीज। परीक्षा की तैयारी करते समय आप टेस्ट की सीरीज की प्रैक्टिस कर सकते हैं। यह आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकती है। इसके द्वारा आप अपनी कमियों को सुधार पाएंगे। इंटरव्यू की तैयारी करें। इस परीक्षा का अंतिम चरण होता है इंटरव्यू। इसके लिए आपको अच्छी तरह से तैयारी करनी होती है। इसमें आपको चुने गए विषय और सामाजिक मुद्दे पर विशेष ध्यान देना होता है। अपनी कमियों को सुधारें। IAS एग्जाम की तैयारी करने के दौरान अपनी कमियों पर जरूर ध्यान दें। इसके जरिए आप अपनी कमी को सुधार सकते हैं और बेहतर तरीके से परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं।
एग्जाम के लिए आवेदन करें। जब आप इस एग्जाम के लिए तैयार हो जाते हैं, इसके बाद आप यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा निकाली गई इस परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। IAS परीक्षा के लिए जारी की गई योग्यता। आपको बता दें, IAS की परीक्षा के लिए कुछ योग्यता जारी की जाती है, जो कि इस प्रकार है। IAS परीक्षा के लिए नागरिकता। इसकी परीक्षा के लिए आपको भारत का नागरिक होना अनिवार्य है। अगर आप अन्य देश के नागरिक हैं तो इसके लिए आपको भारत की नागरिकता का प्रमाण पत्र लेना होगा, तभी आप इस परीक्षा में सम्मिलित हो सकते हैं। IAS परीक्षा के लिए शैक्षणिक योग्यता। इस परीक्षा के लिए किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक की डिग्री प्राप्त करना जरूरी है। आप किसी भी विषय में अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर सकते हैं। निर्धारित आयु सीमा। इस परीक्षा के लिए आपकी आयु सीमा 21 वर्ष से लेकर 32 वर्ष के बीच होनी चाहिए। इसी के साथ साथ आरक्षित वर्ग, अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति के उम्मीदवार को छूट भी दी जाती है। ये छूट सरकार की तरफ से दी जाती है। जनरल वर्ग के लिए अधिकतम आयु सीमा 32 वर्ष होती है। ओबीसी वर्ग के लिए अधिकतम आयु सीमा 35 वर्ष निर्धारित की गई है। इसी के साथ आरक्षित वर्ग एससी और एसटी के लिए अधिकतम आयु सीमा 37 वर्ष निर्धारित की गई है। इस परीक्षा के लिए फॉर्मेट। प्रारंभिक परीक्षा। इस परीक्षा में आवेदन करने के बाद आपको प्रीलिम्स की तैयारी करनी होती है। ये प्रारंभिक परीक्षा के नाम से जानी जाती है। इस परीक्षा को क्वालिफाई करना जरूरी होता है। जब आप इस परीक्षा को क्वालिफाई कर लेते हैं तभी आप आगे जा सकते हैं। इसमें मुख्यतः दो विषय महत्वपूर्ण होते हैं, सामान्य ज्ञान और सी सेट। मुख्य परीक्षा। प्रारंभिक परीक्षा पास करने के बाद आपको मुख्य परीक्षा पास करनी जरूरी होती है। इस परीक्षा में आपको सामान्य स्टडीज एवं निबंध से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। इसी के साथ साथ आपको ये भी बता दें, अगर आप इस चरण में अच्छे नंबर लाते हैं तो आपका सिलेक्शन के चांस बढ़ जाते हैं और इस परीक्षा के नंबर मेरिट लिस्ट में भी जोड़े जाते हैं। साक्षात्कार या फिर इंटरव्यू। जब आप प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा पास कर लेते हैं तब आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। इसमें आपकी पर्सनालिटी, एक्टिविटी, इन सभी को ध्यान में रखा जाता है। इसी के साथ साथ आपके मेरिट लिस्ट के नंबर भी काम आते हैं। IAS परीक्षा में सिलेक्शन के बाद की प्रक्रिया। जब आपका सिलेक्शन हो जाता है और आपका नाम मेरिट लिस्ट में आता है तो इसके बाद आपको ट्रेनिंग के लिए भेज दिया जाता है, जहां पर आपको अपने चयन के अनुसार ही ट्रेनिंग दी जाती है। यहाँ पर आपको आपके काम के बारे में सभी प्रकार की जानकारी दी जाती है। इसी के साथ साथ आपकी जिम्मेदारियां के बारे में भी समझाया जाता है। IAS की सैलरी और सुविधाएं। अब बात करते हैं एक IAS अधिकारी की सैलरी कितनी होती है। ऐसे में आपको बता दें, यहाँ पर आपको छप्पन हजार एक सौ से लेकर कम से कम 25 लाख रुपए प्रति माह तक सैलरी मिल सकती है। इसी के साथ साथ आपको ये भी बता दें, समय के अनुसार और एक्सपीरियंस के अनुसार सैलरी में बढ़ोतरी होती है। जहां पर अधिकारी की पोस्टिंग होती है वहां पर उनके हिसाब से सरकारी बंगला और सभी प्रकार की आवश्यक सुविधाएं दी जाती है। एक IAS अफसर को आने जाने के लिए कम से कम एक और अधिकतम तीन सरकारी वाहन ड्राइवर के साथ दिए जाते हैं। वहां का रखरखाव एवं गाड़ी के लिए ईंधन भी सरकार द्वारा मुहैया करवाई जाती है। ये सभी सुविधाएं एक अधिकारी को दी जाती है। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। आज के वीडियो में हमने आपको 12th के बाद IAS kaise bane इसके बारे में जानकारी दी। अगर आप भी IAS बनना चाहते हैं तो यहाँ पर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो से संबंधित किसी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करना ना भूलें।